दोस्तों, इंडियन गवर्नमेंट ने बहुत सारी फ़्लाइट्स को आज कैंसिल कर दिया है। इंडिया का स्टॉक मार्केट आज हज़ार डेढ़ हज़ार पॉइंट से नीचे गिर चुका है। ये सब कुछ हुआ है एक न्यूज़ की बदौलत, जो न्यूज़ है coronavirus के बारे में। क्योंकि दो दिन पहले यूके यूनाइटेड किंगडम के जो प्राइम मिनिस्टर है, इन्होंने बहुत बड़ा स्टेटमेंट दिया कि situation is the out of control from United Kingdom.
Much quicker.
The new variant is out of control and we need to bring it under control. And
और coronavirus के बारे में ये न्यूज़ क्या है, जो न्यूज़ सिर्फ आपके लिए आपके लिए नहीं, आपके आजू बाजू वाले लोगों के लिए और हम सब लोगों के लिए जानना ज़रूरी है, क्योंकि India is the biggest exposure country to any of the disease, क्योंकि यहाँ पे 150 करोड़ से भी ज़्यादा लोग रहते हैं। तो ये टोटल न्यूज़ क्या है और मैं आपको कुछ कंसेप्ट आज की वीडियो में और ज़्यादा क्लियर कर देने वाला हूँ कि coronavirus की सिचुएशन आगे क्या रह सकती है, क्या हम कॉलेजेस में जा पाएंगे, क्योंकि आँख में तेल लगाकर हम बैठे हैं कि सिचुएशन कंट्रोल में आ जाएगी, वैक्सीन आ जाएगी और उस टाइम पे वैक्सीन जब थर्ड थर्ड फेज़ में है, वैक्सीन का अंतिम फेज चालू है बहुत सारे वैक्सीन का, उस टाइम पे ऐसी न्यूज़ आती है। तो टोटल डिस्कशन टोटल डिस्कशन करेंगे, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिए। दोस्तों, हम स्टेप बाय स्टेप मैनर से जानने की कोशिश करेंगे कि एग्जैक्टली ये न्यूज़ क्या है और इसका इम्पैक्ट कितना बड़ा है, क्योंकि ये न्यूज़ जो है दोस्तों, ये सुन के भी मुझे ऐसा लगा कि भगवान अब क्या बचा है, मतलब 2020 में अब आगे क्या होगा, क्योंकि ये न्यूज़ ऐसी है कि coronavirus का स्ट्रेन आ गया है। coronavirus का स्ट्रेन मतलब क्या? स्ट्रेन मतलब उसका छोटा भाई। स्ट्रेन का मतलब ये है कि coronavirus ने अपनी खुद को मॉडिफाई कर दिया है, यानी उसने ऐसा बोला है कि मुझे भगाने के लिए या फिर मुझे मारने के लिए आपने जो वैक्सीन बनाई है उसको मैं शायद यहाँ पे नाकामयाब करने के लिए खुद को डेवलप करूँगा। हालांकि मैं अगर बात करूँ कुछ महीनों पहले की, कुछ वीडियोस में मैंने एक दो बार जिक्र किया इस चीज़ का कि वायरस अपने आप को डेवलप कर ही लेते हैं। वायरस अपने आप को बहुत सारी कंडीशंस लेके या फिर बहुत सारे दिमाग चला के खुद को डेवलप कर देते हैं। अब इसके पीछे रीज़न ये होता है कि वायरस की मतलब प्रजाति ही ऐसी होती है, वायरस ये चीज़ें ऐसी होती है जो कहीं पे भी जाने के लिए ससेप्टेबल हो सकती है। अगर उसको लगा कि यहाँ पे जाने के लिए रास्ता कम चाहिए तो वो छोटा भी हो सकता है, अगर उसको लगा कि यहाँ पे जाने के लिए हमें बड़ा वाला शेप चाहिए तो वो बड़ा भी हो सकता है। जो मैं आपको इमेजिकल वे में बता रहा हूँ, ऐसा एक्चुअली में बहुत जल्दी नहीं होता, लेकिन वायरसेस खुद को डेवलप कर देते हैं। और वैक्सीन का काम ही यही होता है कि वायरस चाहे अपने आप को कितना भी ज़्यादा डेवलप कर दे, बॉडी का टॉलरेंस इतना बढ़ाने का या फिर बॉडी की इम्यूनिटी इतनी बढ़ाने की काम बढ़ाने का काम करती है वैक्सीन्स की, चाहे वायरस एंटर भी हो जाए फिर भी उस इंसान को पता नहीं चलता, क्योंकि उस इंसान के बॉडी के अंदर उस वायरस के ऑलरेडी इनएक्टिव पार्टिकल्स या फिर इनएक्टिव पोर्शंस होती है जो एक्टिव पोर्शन को खाने के लिए या फिर एक्टिव पोर्शन को इनएक्टिव करने के लिए कामयाब हो जाते हैं।
लेकिन ये सब उन वैक्सीन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, उन सारे वैक्सीन के लिए एप्लीकेबल होता है जिनकी वैक्सीन मार्केट में आ चुकी है। पोलियो की वैक्सीन है, बहुत सारे डिसीज़ की वैक्सीन मार्केट में अवेलेबल है। ये डोज डोज जब आप देते हो छोटे बच्चों को दो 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 ज़िंदगी के, वो बच्चों के अंदर वो जब बड़े हो जाती है, उनकी उम्र भी हो जाती है, उस टाइम में भी उसके, उनके बॉडी के अंदर पोलियो के एंटीजन्स होते हैं, पोलियो का वायरस एंटर भी हो जाए फिर भी उनको अफेक्ट नहीं कर पाता। लेकिन अब क्या होगा, coronavirus का coronavirus की वैक्सीन ही मार्केट में नहीं है, coronavirus की वैक्सीन बनाने का काम चल रहा है, उस टाइम पे उसका स्ट्रेन आ गया है। अब यहाँ पे आगे क्या होगा, एक एक दो चीज़ें होगी यहाँ पे एक्चुअली। एक चीज़ ये होगी कि वायरस वायरस का जो स्ट्रेन है वो इनएक्टिव हो जाएगा, जो प्रोसेस या फिर जो अभी चल रही है, जितनी सारी वैक्सीन की ट्रायल चल रही है, क्योंकि वैक्सीन बनाने से भी पहले एक स्टेप यही होती है कि चाहे कितना भी डेवलप कर दे खुद को, उस वैक्सीन को हमें मौका नहीं देना है। अब ऐसा अगर पॉसिबल हो जाए, जो मुझे लगता है 90 परसेंट है पॉसिबल कि coronavirus का स्ट्रेन भी आ जाए फिर भी ये वैक्सीन कामयाब हो सकती है, क्योंकि वैक्सीन का जो फंडामेंटल होता है ये यही होता है कि वायरसेस को चाहे खुद को कितना भी ज़्यादा डेवलप कर दे उसको मौका नहीं देना है। टेन परसेंट पोर्शन ये हो सकता है दोस्तों कि वायरस का स्ट्रेन आने के बाद ये क्लिनिकल ट्रायल्स में बहुत सारी चीज़ों को देखा जा सकता है। क्लिनिकल ट्रायल्स के ऊपर इसका इफेक्ट ज़रूर होगा, नहीं होगा ऐसा हम नहीं कह सकते, क्योंकि बहुत सारी क्लिनिकल ट्रायल्स डिफरेंट कंट्रीज़ में चल रही है, यूके में चल रही है, यूएसए में चल रही है, इंडिया में चल रही है। हालांकि इंडिया में स्ट्रेन अभी तक कोई न्यूज़ नहीं है, लेकिन पर्सनली अगर मैं खुद को खुद से बात करूँ कि वायरस का अपना एक पीरियड होता है, वायरस का अपना एक टाइम होता है, उस टाइम के बाद वायरस अपने आप को डेवलप ही कर लेता है। चाहे वायरस यूके में रहे चाहे इंडिया में रहे, स्ट्रेन उसका आ सकता है, इंडिया में भी डेवलप हो सकता है आने वाले दिनों में। तो ये न्यूज़ बहुत बड़ी है। अब हम सबसे पहले <clears throat> जान लेते हैं, सबसे एंड में जान लेते हैं कि इसका इम्पैक्ट आपके ऊपर क्या होगा। तो देखो, मैं पर्सनली बात करूँ तो मैं खुद वेट कर रहा हूँ कि हम कब बाहर निकलेंगे और हम सब लोग अपने काम के लिए, अपने कॉलेजेस के लिए कब जाना शुरू हो जाएंगे। लेकिन स्ट्रेन की ये न्यूज़ सुन के जो दिसंबर में आई है और मैं एक्सपेक्ट कर रहा था अप्रैल मई में वैक्सीन आने का, अब मुझे थोड़े से क्वेश्चन मार्क है कि क्या वैक्सीन सचमुच में आएगी, क्योंकि वैक्सीन तैयार होना is not a normal thing, vaccine तैयार होना is not a small thing. Vaccine तैयार होने के लिए सालों लग जाते हैं। सच बात कहूँ, Pharmacy का हो दोस्तों, Pharmacy में आप पढ़ोगे भी, एक चीज़ बनाने के लिए, एक नई चीज़ इनोवेट करने के लिए लोगों के सालों चले जाते हैं। आठ महीनों के अंदर आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वैक्सीन आ जाएगी और coronavirus चला जाएगा, क्योंकि वायरस और वैक्सीन बहुत ज़्यादा बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ी चीज़ें होती है। और सच बहुत ये पैंडेमिक है, पैंडेमिक एक दो साल के अंदर नहीं जाता है। जहाँ तक मैंने देखा है, जहाँ कौन सा भी पैंडेमिक की हिस्ट्री ले लो, चाहे प्लेग हो, चाहे को, कोई और आ, कोई और हो, उसकी हिस्ट्री जानकर देखो, बहुत साल लगे थे उसको इरेडिकेट करने के लिए। तो ये बात तो बहुत साफ है दोस्तों कि आने वाले चार पाँच महीनों के अंदर भी शायद चांसेस बहुत कम है कि coronavirus की वैक्सीन आ जाएगी। अगर आ जाएगी तो इट वो it will be a miracle, लेकिन नहीं लगता मुझे भी पर्सनली अब तो आशा ही ख़त्म हो गई है कि coronavirus हमें शायद यहाँ पे आने वाले दिनों में कुछ हिम्मत दे पाएगा या फिर coronavirus के लिए हम कुछ ढूंढ पाएंगे। लेकिन हाँ, यहाँ पे बहुत सारी क्लिनिकल ट्रायल चल रही है, शायद ड्रग के अंदर इतनी पावर हो, शायद वैक्सीन के अंदर इतनी पावर हो कि स्ट्रेन को वो नाकामयाब कर दे। उसकी न्यूज़ आना भी बाकी है, लेकिन situation is out of the control. जब एक कोई कंट्री का प्राइम मिनिस्टर मुझे कहता है, प्राइम मिनिस्टर कोई टेलीविज़न को कहता है, तो ये न्यूज़ मुझे लगा कि आपको बताना इंपॉर्टेंट है। सो, इसलिए आपके आजू बाजू में भी आपको ध्यान रखना है, आपके आजू बाजू में भी आपको संभल कर रहना है आने वाले दिनों में। ये था आज का वीडियो। वीडियो एंड करूँ उससे पहले चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना, इस वीडियो में कोई चीज़ कमेंट कर देना। धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद।